आठ मार्च को मनाए जाने वाले अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के उपलक्ष्य में आज शिमला के इतिहास में राज्य स्तरीय समारोह का आयोजन किया गया। समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू उपस्थित हैं। इस उपलक्ष्य में सरकार के विभिन्न विभागों द्वारा महिलाओं के लिए चलाए जा रहे कार्यक्रमों के सैंतीस स्टॉल भी लगाएंगे, जिनका निरीक्षण स्वयं मुख्यमंत्री ने किया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा कि महिलाएं देश में एक अहम भूमिका निभाती हैं और परिवार के साथ साथ समाज के हर क्षेत्र में अग्रिम भूमिका में नजर आती हैं। मुख्यमंत्री सुखविंदर सुक्खू बोले, होली का त्योहार होने के चलते राज्य स्तरीय समारोह आज मना रहे हैं। समाज तब तक उन्नति नहीं कर सकता जब तक महिलाओं को उच्च सम्मान और उचित उन्नति नहीं दी जाती। कांग्रेस में पहले से ही महिलाएं नेतृत्व करती आई हैं और राजीव गांधी के दृढ़ निश्चय के कारण महिलाओं को पंचायतों में आरक्षण मिला। मुख्यमंत्री ने अपने संबोधन में कहा कि आज मैं गर्व महसूस करता हूं कि हिमाचल में सत्तावन प्रतिशत महिलाएं पंचायत में प्रतिनिधित्व कर रही हैं। इस समारोह में समाज में विभिन्न क्षेत्रों में उत्कृष्ट कार्य करने वाली महिलाओं को भी सम्मानित किया गया। सम्मान समारोह में मुख्यमंत्री ने ऐलान किया कि महिला दिवस के उपलक्ष्य में सम्मानित किए जाने वाली महिलाओं की सम्मान समारोह में मुख्यमंत्री ने ऐलान किया कि महिला दिवस के उपलक्ष्य में सम्मानित किए जाने वाली महिलाओं की सम्मान राशि को इक्कीस हजार से बढ़ाकर तत्काल एक लाख रुपए किया गया है।
ये अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस तो आठ तारीख को है। आज तो हम प्रदर्शनी, आज आज तो हम सेलिब्रेशन कर रहे हैं, लेकिन आप महिलाएं हैं, आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। और महिलाएं, हम इस अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस को में जो आठ तारीख को आने वाला है, मैं ये कहना चाहूँ कि महिला और नारी शक्ति जो है वो देश की परम शक्ति है। वो घर भी चलाती है, राजनीति भी चलाती है और घर के परिवार के सब सदस्यों को दिशा भी देती है। बहुत बहुत धन्यवाद। अब ये चीज़ें तो मैं कुछ कह नहीं सकता क्योंकि आप मेरे से ज़्यादा आर्थिक स्थिति को जानते हैं। Thank you.